तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel bright future smart classes में। इस चैनल के माध्यम से आपको एजुकेशनल वीडियो प्रोवाइड कराई जाती हैं, जिसमें जो सीरीज चल रही है वो कक्षा दस की भी चल रही है और कक्षा बारह की भी सीरीज चल रही है। तो कक्षा बारह में आज हम बात करेंगे नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट के बारे में। इससे पहले हमने बात किया था, अगर आपने वो वीडियो देखा है और नहीं भी देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में या फिर प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट की। अब नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट होता क्या है, इसके बारे में हम देखते हैं। तो जो आपने पार्टिसिपल पढ़ा है उसी का सेम पार्टिसिपल का ही रूप यहाँ पर होता है क्या, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट। देखेंगे नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट उस कर्ता या नॉमिनेटिव को कहा जाता है जो वाक्य में स्वतंत्र रहता है, उसका संबंध दूसरे शब्द से नहीं होता है। कहने का आशय यह है कि जो नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट होता है वह एक ऐसा कर्ता होता है जिसका प्रभाव दूसरे कर्ता पर नहीं पड़ता है। अब जब दूसरे पर प्रभाव नहीं पड़ेगा तो आपको क्या करना है, केवल आपको इतना समझना है। अगर, और सबसे पहले हम बताना चाहेंगे, अगर आपने ये पार्टिसिपल की वीडियो नहीं देखी है तो आप दोस्तों आपकी नहीं समझ में आएगा कि नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट क्या होता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप सबसे पहले अच्छी तरीके से फर्स्ट वीडियो देखें जिसमें हमने पार्टिसिपल के बारे में, सिंथेसिस के पार्टिसिपल के बारे में बात की है। तो यहाँ पर तब आपको नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट आसानी समझ में आ जाएगा। तो जाइए पहले आप पार्टिसिपल देखिए, उसके बाद में आइए तब देखिए कौन सा नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट। तो स्टार्ट करते हैं। जिन बच्चों ने, जिन विद्यार्थियों ने, जिन मेरे प्यारे दोस्तों ने अगर वो वीडियो देख, देखा है तो ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब क्या करना है, समझना है। यहाँ पर क्या समझना है कि जो नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट होता है का प्रयोग जो कौन कौन सी स्थिति में किया जाता है, जब दो या दो वाक्य के कर्ता भिन्न भिन्न होते हैं, कॉमन ना हो। यदि कॉमन होंगे तो वो पार्टिसिपल में आ जाएगा, तो आपको केवल एक बार यूज करना। लेकिन अगर भिन्न भिन्न होता है, सब्जेक्ट अलग अलग होता है, तो उस परिस्थिति में आपको क्या करना है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल, आपको दोनों सब्जेक्ट लिखने होंगे। अभी आपको हम एग्जाम्पल के माध्यम से बताएंगे, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। क्या करना है, उन वाक्यों को कैजुअल रिलेशन यानी कारण और उनके परिणाम का संबंध हो, होना चाहिए उसमें। अब यहाँ पर देखेंगे सेंटेंस को हम समझते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है द सन रोज, यानी सूरज निकला। यहाँ पर देखेंगे मतलब जो सब्जेक्ट होगा पूर्णतः अलग होगा। जब सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट हैं तो जाहिर सी बात है आपको दो बार लिखना पड़ेगा। अगर एक ही सब्जेक्ट होता, जैसे पार्टिसिपल में एक ही सब्जेक्ट था, तो वहाँ पर आपको केवल एक बार लिखना पड़ रहा था। यहाँ पर देखेंगे द सन रोज यानी सूर्य निकला और वी लेफ्ट द बेड, हम लोग बिस्तर छोड़ दिए। अब यहाँ पर देखना है कि जो सूर्य निकला, सूर्य का संबंध, सूर्य एक अलग सब्जेक्ट है हमारा और जो हम हैं हम लोग एक अलग सब्जेक्ट है, दो दो सब्जेक्ट हो गया। यानी सूर्य एक अलग सब्जेक्ट है, हम अलग सब्जेक्ट है, इसीलिए आपको दो सब्जेक्ट लिखना ही पड़ेगा। जब दो सब्जेक्ट लिखना पड़ेगा तो कोई टेंशन ही नहीं है। जैसा आप पार्टिसिपल में करते थे वैसे ही आपको सेम लिखना है, बस सब्जेक्ट आपको दो कर देने हैं। वहाँ पर भी देखेंगे, देखते थे सेम सीक्वेंस सीक्वेंस जो वहाँ पर चलता था वही सेम यहाँ भी रहेगा। क्या क्या रहेगा, जो प्रेजेंट पार्टिसिपल था इसमें भी प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, बट सब्जेक्ट केवल अलग होते हैं। प्रेजेंट पार्टिसिपल उसमें भी और प्रेजेंट पार्टिसिपल इसमें भी, केवल क्या होगा, हमारे जो कर्ता रहेंगे वो अलग रहेंगे। और उसमें भी पास्ट पार्टिसिपल, इसमें भी पास्ट पार्टिसिपल, उसमें भी परफेक्ट पार्टिसिपल, इसमें भी परफेक्ट पार्टिसिपल होता है। तीनों तो तीनों पार्टिसिपल होते हैं, तीनों को हम अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। तो देखेंगे आपने, अब देखो यहाँ पर देखते हैं कि जो सूर्य निकला तो इसको कारण माना गया है, हम लोगों का बिस्तर जो छोड़ना है उसका क्या है, परिणाम है। तो इसमें कारण और परिणाम आता है। अब इसी प्रकार से एक्सरसाइज हम देख लेंगे और आपको समझ में आ जाएगा। देखेंगे यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित आप उदाहरणों को देखिए। द किंग डाइड, राजा मर गया। जब राजा मर जाएगा तो क्या हो जाएगा, his eldest son came to the throne, तो उसका जो बड़ा पुत्र है वो राजगद्दी पर आया। अब यहाँ पर देखेंगे क्योंकि राजा भी इम्पोर्टेंट है और एल्डेस्ट सन भी इम्पोर्टेंट, दोनों को लिखेंगे। लेकिन अगर यहाँ पर ध्यान देना है दोस्तों, दो चीज़ें हैं। अगर समय लग रहा है, एक सेंटेंस के बाद में समय लग रहा है दूसरे सेंटेंस में, तो वहाँ पर आपको क्या लगाना है, हैविंग लगाना है, यानी वो क्या हो जाएगा, परफेक्ट पार्टिसिपल कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा, वो परफेक्ट पार्टिसिपल की श्रेणी में आएगा। क्या लगाना, वहाँ पर आपको यूज कर देना हैविंग, हैविंग लिखना है और क्या लिखना है, वर्ब की कौन सी फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी, हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म। कब? जब समय लगेगा, जब टाइम टेकिंग होगा, एक के बाद में दूसरे में जब समय लगेगा और जब एक्शन में फास्टनेस होगी, यानी एक समय के बाद में एक कार्य के बाद में तुरंत दूसरा कार्य होगा, तो वहाँ पर क्या करना है, वहाँ पर आपको केवल आईएनजी लगानी, ये चीज़ समझना है। और ये चीज़ आप तब समझ पाएंगे जब दोस्तों आपने पहला वीडियो देखा होगा तब पार्टिसिपल का। तो इसको हम देख लेते हैं और समझ लेते हैं। देखेंगे the teacher was absent, the boy left the class. तो the teacher being, जो कि पहले हम बता चुके हैं, जहाँ पर वॉज वेयर आता है तो वहाँ पर is am are was were आता है, तो हम क्या करते हैं, बीइंग लगाते हैं। The teacher being absent, absent the boy left the class. The captain was killed, the army fled. क्या लिखेंगे, यहाँ पर देखो टाइम लग रहा है। अब यहाँ पर देखो इस सेंटेंस में देखो टाइम नहीं लग रहा है, यहाँ पर देखेंगे the teacher was absent, अध्यापक अनुपस्थित थे। अब जैसे ही आ, आ, बच्चे, अम, अध्यापक अनुपस्थित होंगे तो बच्चे क्या करेंगे, the boys left the class, यानी तुरंत क्या हो, हो जाएगा, वो चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पर देखेंगे कैप्टन वॉज किल्ड, जो कैप्टन था आर्मी का, जो सेना नायक था वो मारा गया। तो अब इसमें लड़ाई करेगा वो मारा जाएगा, उसकी सेना के the army fled, उसकी सेना भाग गई। तो यहाँ पर देखो एक प्रोसेस है, यहाँ पर टाइम लग रहा है। जब टाइम लगेगा तो क्या लगाना आपको, हैविंग लगाना है, है ना, हैविंग। और ये सेंटेंस अब ये पूछोगे सर ये बीन कहाँ से आ गया, तो बीन इसलिए यहाँ पर यूज किया गया क्योंकि सेंटेंस किसमें लिखा था, कैप्टन वॉज किल्ड। आपको पता होगा ये पैसिव वॉइस में सेंटेंस है। जब पैसिव वॉइस है तो जाहिर सी बात है क्या लिखेंगे, बीन लगाते हैं। The captain having been the army fled. तो ये सेंटेंस हो जाएगा आपका, कौन सेंटेंस हो जाएगा, ये यहाँ पर नियम भी लिखे हुए हैं, आप देख लीजिए। देखो बताया गया है हैविंग के साथ में थर्ड फॉर्म का प्रयोग होता है तो एक्टिव वॉइस में होता है ना, एक्टिव वॉइस में होता है। और is am are was were जहाँ पर आता है वहाँ बीइंग लगाएंगे। अगर सब्जेक्ट के बाद हैविंग बीन का प्रयोग होता है तो पैसिव वॉइस में होता है। देखो तो ये पैसिव वॉइस में इसका यूज किया जाएगा। तो पैसिव वॉइस में अगर आएगा तो आपको बीन यूज करना। अब देखेंगे ये एक्सरसाइज हमारी है, ये है एक्सरसाइज। दोस्तों एक्सरसाइज हम सॉल्व कर लेंगे। अब एक्सरसाइज सॉल्व करने से पहले एक बार फिर से हम क्या करेंगे आपको बता देंगे, आप थोड़ा सा समझ लीजिए, नहीं तो फिर नहीं समझ में आएगा। क्या करना है आपको, पार्टिसिपल का वीडियो देखना ही देखना है। पार्टिसिपल तीन प्रकार की होती हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और परफेक्ट पार्टिसिपल। प्रेजेंट पार्टिसिपल और परफेक्ट जो पार्टिसिपल है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। प्रेजेंट पार्टिसिपल में क्या है, एक कार्य के बाद में जो दूसरा कार्य है तुरंत होता है। जैसे आई सॉ the lion, मैंने शेर को देखा। अब शेर को देखने के बाद मैं रुकूंगा नहीं, I run away, मैं भाग गया। तो वहाँ पर देखो एक कार्य के बाद में तुरंत कार्य हो रहा है। अगर टाइम लगेगा, जैसे मैंने खाना खाया और मैं स्कूल गया, तो इसमें टाइम, इसमें क्या है, टाइम लग रहा है, तो इसमें हैविंग लगेगी, यानी खाना खाकर मैं स्कूल गया। तो वैसे ही आपको क्या करना है, सेंटेंस का थोड़ा सा सेंस निकालना है, अर्थ निकालना है। देखेंगे द मदर डाइड, यानी माताजी मर गई। The children are in his great trouble. अब यहाँ पर प्रोसेस में आप ही बताइए, प्रोसेस में टाइम लग रहा है कि नहीं लग रहा है। जब टाइम टेकन होगा तो क्या लगाएंगे, लगाएंगे हैविंग। क्या लगाएंगे, हैविंग। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हैविंग, सबसे पहले क्या लिखेंगे, हैविंग, उसके बाद में हैविंग, सबसे पहले जो सब्जेक्ट है वो तो लिखा ही जाएगा, the mother लिखा जाएगा सबसे पहले, the mother having died, died. फिर क्या हो जाएगा, the children, the children are in great trouble, great trouble. तो यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं कि जो हैविंग से पहले the mother लिखा जाएगा, फिर हैविंग लगेगा डाइड द चिल्ड्रन, यहाँ पर कॉमा लगा देंगे और पूरा सेंटेंस आपको वैसे ही लिख देना है, पूरा सेंटेंस वैसे ही लिख देना है। दूसरा सेंटेंस केवल क्या करेंगे, थोड़ा सा परिवर्तन यहाँ पर आपको करना है, केवल लिख देना हैविंग और क्या लगा देना उसके बाद में आपका हैविंग और वर्ब की कौन सी फॉर्म लगानी है, थर्ड फॉर्म लगा देनी है, हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो ये आपको ये चीज़ें केवल क्या करनी है, देखनी है, हैविंग और वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म लगा। दोस्तों दूसरा सेंटेंस देखेंगे, इसमें क्या देखेंगे, the bell रंग, यानी घंटी लगी। जब घंटी लगेगी तो स्कूल वॉज क्लोज्ड, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, टाइम लग रहा है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, the bell, the bell, अब क्या लिखेंगे, have, have में आईएनजी लगाएंगे, हैविंग, the bell having और third form rung, the school was close. दूसरा सेंटेंस पूरा वैसे ही हम लिख देंगे, जैसा लिखा हुआ वैसे ही लिख देंगे दूसरा सेंटेंस। अब यहाँ पर देखेंगे तीसरा सेंटेंस, the sun रोज, ये तो पहले ही बता चुके हैं, the sun having risen the fog disappeared. यहाँ पर केवल परिवर्तन करना है, क्या करना कर देना है, यहाँ पर आपको हैविंग लगा देनी है। अब यहाँ पर देखेंगे the post was, जहाँ पर वॉज आएगा तो क्या लिखेंगे, बीइंग कर देंगे। क्या कर देंगे, बीइंग। आपको क्या लिख देना है, बीइंग कर देना है, the post being.
वैकेंट, यानी पोस्ट खाली थी। I offered my service, तो यहाँ पर बीइंग लगा देंगे, ठीक है। The post, तो यहाँ पर सब्जेक्ट दो दो हैं, दोनों सब्जेक्ट को आपको लिखना पड़ेगा। The house has fallen, यानी घर गिर गया। He lives with a friend, वो अपने दोस्त के साथ में रहने लगा। तो the house, the house के बाद में हैज़ लिखा हुआ है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखी हुई है, तो ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में, जब पैसिव वॉइस में सेंटेंस तो आपको बीन लगाना पड़ेगा। The house having been fallen he lives with my friend, ठीक है दोस्तों। फिर उसके बाद में सेंटेंस नंबर देखेंगे हम, the class work was our, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, the class work was को हटा करके बीइंग लगा देंगे, being over. The class work being over the teacher left the class, यानी यहाँ पर देखो एक कार्य के बाद में तुरंत दूसरा कार्य हो रहा है तो बीइंग लगा देंगे। The thief was caught, the police return to the police station, यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर भी बीइंग लगा देंगे, वॉज को हटा करके the thief being caught, the police return to the police station. Rain was plentiful this year, wheat is cheap, तो the rain, अब यहाँ पर देखेंगे वॉज को हटाकर बीइंग लगाएं, the rain being plentiful this year wheat, comma लगा देंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, wheat is cheap. The book has been printed, तो the book having been printed the boy will purchase it now, यानी दूसरा सेंटेंस में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं करना है, केवल सेंटेंस में परिवर्तन करना है पहले में बस। The college was लिखा हुआ है, क्या लिख दोगे, फिर क्लोज्ड लिखा हुआ है, तो यहाँ पर देखो पता चल रहा है कि वॉज क्लोज्ड यानी पैसिव वॉइस में सेंटेंस है, क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में लगती है। तो यहाँ क्या करेंगे हम, the college was लिखा है तो इसको हटाएंगे, यानी क्या कर देंगे, having been, the, the college having been closed for the summer vacation the sweet were distributed. तो यहाँ पर देख रहे हैं सेंटेंस को, आपको दो चीज़ें केवल याद रखनी है। क्या याद रखना है दोस्तों, आपको केवल और याद रखना है कि जो, अ, एक्शन में अगर फास्टनेस होगी, सिंपल समझना है, अगर आपके सेंटेंस में एक्शन में क्या है, फास्टनेस है। फास्टनेस में होता है दोस्तों, यदि एक कार्य के बाद में अगर दूसरा कार्य हो रहा है, तुरंत हो रहा है, तो वहाँ पर क्या करेंगे हम, सिंपल वर्ब में आईएनजी लगाएंगे। वर्ब में क्या लगा देना, आईएनजी लगाना। अगर is am are was were आता है तो वहाँ पर आपको बीन लगाना है। और इसमें क्या करना, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट में केवल आपको सब्जेक्ट दो बार लिखना है, यानी अलग-अलग सब्जेक्ट हैं तो अलग-अलग बार आपको लिखना पड़ेगा। दूसरे सेंटेंस में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा, पहले सेंटेंस में ही परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट। अगर आपको कहीं पर नहीं समझ में आया होगा तो आप कमेंट के माध्यम से बताइए, उसका हम सोल्यूशन करेंगे। और इसके पश्चात में हम देखेंगे इन्फिनेटिव की सीरीज, जो कि एक्सरसाइज नंबर थर्ड है।
तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाली प्रत्येक वीडियो आप तक पहुंच सके।